नमस्कार दोस्तों लम अंत्र उपाई यूटूब चैनल में एक पर फिरसे आपका स्वागत है मित्रों आज मैं आपको किसी टोट का बताने की बजाए कोई तंतर्शाष्तर बताने की बजाए आज एक साधारन सा जीवन में उप्योग होने वाली चीज़ें कुछ बताने जा रहा हूँ और आपका मारक दर्शेन करने जा रहा हूँ मित्रों जैसा कि आज जिस परियोग के बारे में मान लीजिए कि जिस बारे में मैं आज चर्चा करने जा रहा हूँ आपसे बात करने जा रहा हूं मिराज एक दम बिल्कुल लाईव आने का हुदशे इसलिए है कि मैं आपको असानी से कुछ एक बात ही समझा पाऊँ जो वशीकरण से जुड़ी हैं जो हर एक व्यक्ति के जीवन से जुड़ी हुई है जो पती पतनी से जादतर जुड़ी हैं जो जिससे प्रेम करते हैं उनसे जुड़ी ही बाते मैं आज आपके साथ सांजया करने जा रहा हूँ मितरू जैसा कि आज मैं आपको जिस बारे में बताने जा रहा हूँ वे हैं डिवोस डिवोस यानि कि तलाक तलाग के बारे में मैं आज आपको पूरी तरह के ऐसे जान करी दूँगा जैसा कि चालतब तर जिन बेंगों ने मेरे से सवाल की और जिन भाई leavy उने में उसे ये सवाल की कि ground gebताए कि हम अपनी पती पत hugging को बहुत प्रीम देतें बेहंथे हां प्रीम देतें यानि कि हमारी हुई भी लव मेरेच है फिर भी हमारे अंदर ऐसा क्या वाद भी वाद आ रहा है कि जिसकी वज़े से आज मेरा पती मेरे को छोड़ना जाता है यह मुरी पत्नी मेरे को छोड़ना जा रही है या वह है मेरे को बीट पीछे मेरे बीट के पिछे मेरे पतनी गलत है मेरा पती गलत है हम एक दूसरे को दोखा क्यूं दे रही है और कई बार ऐसा लगता है कि प्रेम वह भी मुझे से बहुत करती है और प्रेम मैं भी मुझे से बहुत करती हूं या करता हूँ लेकिन फिर भी हमारा रिष्टा तूटने तक आ गया या किसी दीजरे की वज़े से अच्छाने किसी दीजरे की वज़े से आने से हमारा सालों का प्यार है वो एक दम बिखर गया है और हमारा रिष्टा तूटने की गगार पे आ गया और आज मेरे पती या मेरे बतनी मुस्से डिवोस लेना चाहते है तो मैं आज आपको कुछ एक कारण बताऊंगा और कुछ एक उपाई बताऊंगा जिने आप अपने जीवन में करकर अपने जीवन को विर्थ रूप में अभाव में ऐसे सम्मे बरबादने करते हैं एक अच्छी राव पर लास कें और अच्छा वैस्वच जीवन जी सकें जिससे कि आपके परिवारे करेश्टे में सुद्रें और आपको अपने दामपती जीमन का पूरा पूरा सुख मिले मित्रों वीडियो बताने से पहले मेरी एक हमेशा आपको आगे चर्चा पर जाने से पहले मैं आपको कहूंगा अगर अब तक आपने हमारे लम मंतर उपाई यूटूब चैनल सस्क्राइब में किया तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब करेजी और वेल आइकन को दबाना नहीं भूले ताकि यागर जलकर हम आपको और भी टोट के वे मंतर बता पाई मैं तो जैसा कि हाज का वीडियो बनाने का उद्शी है यह उन बेनों के लिए उन भाईयों के लिए हैं जो अपने पती पत्नी परकांश्यान यह जाते हैं जादातर कारणी यह है कि आप जो मैं मर्दों को एक सला देना चाहाँगा और यदी आपकी परहिम विवा हुआ है आपकी शादी हुई है तो आप अपने पत्नी को पूरा सुक देने की कोशिश कीजिए और जो प्यार की आप भारी इच्छा रखते हैं भैई आप अपने घर में अपनी पत्नी से बात चीजिए उन्हें एक दोस्त की तरहें गाइट कीजिए उनकी भावनाओं को समझे इस्त कीजिए जो में ध्यान देने की बजाए जब आपका पती अपने घर रहता है आपसे प्रेम की बात दे करता तो तो हम उन्हें से चर्चा कीजिए उन्हें वो सुक देने के कोशिश कीजिए ताकि वह किसी तीसरे के पास जाए ना आपको एग्णोर करने का कोई मोका ही नही अपने पती को आप अपने दामपते जेवन का पूरा भरपूर फाइदा उठाए और कई बर यह होता है कि किसी तीसरे के आने की वज़े से रिष्टा इसलिए घराब होता है कि आप दोनों में ही कहीं ना कहीं कमी है जिसके करणा आप दोनों की कमियां के कारण ही आप एक गलत बताते हो और चो प्रमात्मा द्वारा इश्वर द्वारा देनी है जो दामपते जेवन जो पती पतनी का जो पवीत्तर रिष्टा है उसे आप घराब कर बैठते हो इसके लिए चोटी चोटी उपाई भी आप यदि करते हैं शुक्रवार के दिन भवान शिरी किर्शन इस तरही है भी वर्थ रख सकते हैं वो तोपर के दिन अप भवान शिरी गनीश का वर्थ रख सकते हैं कोई हर अचारा डालें कुट डालें आप ऐसी कुछ चेकविदियां करके या और जिनकी जो और चबर स्ट्वे से शादी हुई है सबसे पहले मैं बता दूं कई लोग अपने परिवार से भी चले जाते हैं और अपने जिनके पीछे पे यह सब करते हैं अपने परिवार को जोड़ते हैं उनसे भी चले जाते हैं उन लोगों को मैं एक ही सला देना चाहूंगा जब भी आप किसी से प्रेम विवा करें या वैसे विवा करें तो सुएर परतुम आ पहले तो आपका कुछ एक साल या कुछ एक महीने तो रिष्टा चलता है लेकिन उसके बाद अचानक से विवाद आ जाते हैं तो वे आपके मांगली कारों की वज़े से थे हैं जो आपके जो एश्ट होते हैं देवता होते हैं उनकी अंदेखी करने की वज़े से आपके जाने के बारे में जाने, या आपके दामत्त्य जीवन में आने की प्रशानिया है, जो भी जानना चाहते हैं तो मुझे कॉलवे बढ़ सब करके वे जिचक इन के बारे में जान सकते हैं, मैं आपको एक अच्छ हमारा के दर्शन करूंगा। वशीकरन टोटका कर देता है या पतीपे कर देता है या घरवाले ही नहीं चाहते कि आप दोनों खुश रहें तो ऐसा भी हो सकता है यदि आप पर किसी ने काला जादू किया है या टोटका किया है वशीकरन किया है तो आप के बारे में जानकारे भी मुझे से प्राप्त कर सकते हैं मेरे पास ऐसे बहुत से हो पाई हैं जिसकी वज़े से आपका दाम पते जिमन सूखी में रह सकता है और आपका तलाग होने से डिवोस होने से बचा जा सकता है आप इन कारणों को अच्छ है जाने, इन से जूड़ी बातों के बारे में अच्छ से बेज़ी जब हो जबो, कर मुझे कॉल कीजी, बड़ सकीजी, कि लोग शर्माते हैं, कॉल नहीं करते, वो यह सोगते हैं कि मैं अपनी पती बतनी से अलग होने की बात कर रहा हैं, या मैं म विभा भी करना चाहते हैं जिसे प्रेम करते हैं तो हम उससे बेज़ ज़िज़ कांट और यदि आप वास्तम में आपको कोई बहुत बड़ा करना आप अपने पत्नी पती से अलग होना चाहते हैं तो आप उससे जुड़ी भी किसी विदी के बारे में असान से उपाई करके असानी से कर सकते हैं और अपने जीवन को सफल वैसो की में ना सकते हैं मैं तो आज के लिए इतना ही मैं आगे आपके लिए एक वीडियो और लेकर आए हूँ जिससे जुड़ी मैं कुछ एक आपको उसके अंदर टोटके बताऊंगा जो तलाग को रोक भी सकते हैं और तला कि उनका रिष्टा बस सके आपके एक लाइक एक शेर से किसी के परिवार उज़ने से बस सकता है तो इसे के साथ मैं आपसे जाज़े चाता हूँ धन्यवाद